नमस्कार दोस्तों, Veenaaz Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी neer dosa. तो इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। neer dosa बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चावल लिए हैं। इसे अच्छी तरीके से हम साफ़ कर लेंगे और इसके बाद हम इसे तीन से चार घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट भिगा लेंगे। अब ये देखिए, चार से पाँच घंटे बाद चावल बहुत अच्छी तरीके से भीग गए हैं। इसे हम एक मिक्सर जार में ले लेंगे। अब हम इसमें आधा कप फ्रेश नारियल मिलाएंगे। इसके पीछे का ब्राउन वाला भाग हटा लेंगे और चावल के साथ इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। इसका पेस्ट बिल्कुल फाइन होना चाहिए। आधा कप पानी के साथ हमने इसे पीस लिया है। पानी का नाप एकदम परफेक्ट होना चाहिए। ये देखिए कितना स्मूथ पेस्ट तैयार हो गया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और आधा कप पानी हमने पहले डाला था तो दो कप पानी और डालेंगे। तो टोटल हमने ढाई कप पानी का इस्तेमाल इसमें किया है एक कप चावल के लिए। अब जब भी हम Dosa बनाएंगे इसे एक बार अच्छी तरीके से चला लेंगे, क्योंकि चावल बहुत ही जल्दी तले में बैठ जाता है। तो इसे अच्छे से चलाकर और फिर Dosa बनाएंगे। यहाँ पे हमने तवे को बहुत अच्छे तरीके से गर्म कर लिया है। गर्म तवे पर तेल और पानी का मिश्रण डालेंगे और अच्छी तरीके से इसे हम एक बार क्लीन कर लेंगे। इससे Dosa जो है ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो हमने अच्छी तरीके से इसे क्लीन कर लिया है। अब हम डोसे का बैटर लेंगे, एक बार अच्छी तरीके से चला लेंगे और लगभग एक चौथाई कप के लगभग हम बैटर लेंगे और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके गर्म तवे पे डालेंगे। तवा बिल्कुल गर्म होना चाहिए, वरना इस तरीके की जालियाँ नहीं बनेगी डोसे में। डोसे बैटर को चारों तरफ से अच्छे से हम फैला लेंगे और इसके बाद हम बीस से पच्चीस सेकंड के लिए इस पर ढक्कन लगाकर अच्छी तरीके से होने देंगे। झटपट बनकर ये Dosa तैयार हो जाता है। आप देखेंगे किनारे से Dosa जो है अपने आप निकलने लगा है। तो बस इसी तरीके से हम इसे पलट लेंगे और हमारा neer dosa जो है ये बिल्कुल तैयार हो गया है। इसे गर्मा-गर्म चटनी के साथ सर्व करेंगे। आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को Like share करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe करना ना भूलें। जल्दी ही मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। बने रहिए Veenaaz Kitchen के साथ। धन्यवाद।